Welcome to Scooledge Academy subscribers और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें।
मजे करो सर, कर दिया, चलो अब पढ़ाओ।
स्वागत है आप सबका current affairs daily की Comprehensive news analysis की वेब सीरीज में। मैं हूं विनय चौहान और आज की इस वीडियो में आप देखेंगे 24 जुलाई 2021 के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट current affairs और उससे जुड़े हुए स्टैटिक फैक्ट्स जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अगर आप UPSC, State PSC या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे इस चैनल से जरूर जुड़िए, क्योंकि हम लेके आते हैं लेटेस्ट अपडेटेड current affairs और उनकी इन डेप्थ एनालिसिस। दोस्तों, आज है 24 जुलाई और इंडिया में आज का दिन नेशनल थर्मल इंजीनियर डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है और इस दिन थर्मल इंजीनियरिंग इंडस्ट्री के इंपॉर्टेंस को शो करते हैं और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में हाई क्वालिटी और कॉस्ट इफेक्टिव थर्मल मैनेजमेंट और उसकी पैकेजिंग को प्रमोट करते हैं। चलिए अब चलते हैं आज के current affairs की ओर और, पहली न्यूज आ रही है पेगासस रो से। पेगासस के मिसयूज को लेके इतनी सारी एलिगेशंस और कंट्रोवर्सी के चलते इजराइल के डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट ने एनएसओ के ऊपर एलिगेशंस को रिव्यू करने के लिए एक रिव्यू कमीशन अपॉइंट किया है। इजराइल की संसद नेसेट के मेंबर राम बेन बराक, जो कि इजराइल की स्पाई एजेंसी मोसाद के डिप्यूटी डायरेक्टर भी रह चुके हैं, उन्होंने कहा कि जब कमीशन अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगा तो हम उसके रिजल्ट को देखेंगे, एनालाइज करेंगे और इसके लाइसेंस देने के प्रोसेस को भी रिव्यू करेंगे और फिर देखेंगे कि हमें कहाँ करेक्शन की ज़रूरत है। इनका यह भी कहना है कि पेगासस ने बहुत सारी टेरर सेल्स को एक्सपोज किया है, बट अगर इसका मिसयूज हुआ है या किसी भी इररिस्पॉन्सिबल बॉडी को बेचा गया है तो यह हमें चेक करने की ज़रूरत है। रिसेंट में राइट ग्रुप्स, एमनेस्टी इंटरनेशनल और फ्रांस की फॉरबिडन स्टोरीज के हाथ 50,000 पोटेंशियल सर्विलांस टारगेट की लिस्ट हाथ लगी है, जिसके हिसाब से पेगासस का यूज मास सर्विलांस के लिए किया गया है, जिसमें कि जर्नलिस्ट, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और 14 कंट्रीज के हेड भी शामिल हैं। एनएसओ के चीफ एग्जीक्यूटिव साहलेव हुलियो ने बताया कि एनएसओ ने इजराइल गवर्नमेंट के अप्रूवल के बाद पेगासस को 45 कंट्रीज को एक्सपोर्ट किया है, बट कॉन्फिडेंशियलिटी इशू के चलते कॉन्ट्रैक्ट्स की डिटेल को डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं। बट फिर भी अगर कोई भी गवर्नमेंट मुझसे डिटेल्स मांगेगी तो हम पूरी ट्रांसपेरेंसी ऑफर करेंगे।
उनके हिसाब से किसी भी गवर्नमेंट का कोई भी अधिकारी आ जाए, वो पूरी तरीके से टॉप टू बॉटम जानकारी देंगे। अब एनएसओ ग्रुप के फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एनएसओ ग्रुप इजराइल की टेक्नोलॉजी सर्विलांस फर्म है जिसकी स्थापना 2010 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है हर्जलिया तेल अवीव, इजराइल, और सीईओ है शाहलेव हुलियो। अब देखते हैं नेक्स्ट न्यूज, और यह भी इजराइल से निकल के आती है। Israel government USA based ice cream company Ben and Jerry से नाराज हो गई है और उसने इसकी पेरेंट कंपनी यूनिलीवर को धमकी तक दे डाली है। इनकी नाराजगी का रीजन यह है कि बेन एंड जेरी ने इजरायली ऑक्यूपाइड पैलेस्टीनियन टेरिटरीज को, जहां पे जूइश सेटलमेंट है, वहां पे आइसक्रीम बेचने से मना कर दिया है। तो जैसे इंडिया में पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, वैसे ही इजराइल में इजरायली ऑक्यूपाइड पैलेस्टीनियन टेरिटरीज हैं। 1967 के इजराइल और पैलेस्टीन वार में इजराइल ने वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलम हथिया लिया था और 1970 के बाद वहां जूइश सेटलमेंट को बढ़ावा दिया है, यानी कि वहां यहूदियों को रहने के लिए प्रमोट किया, जिससे कि वहां पे पैलेस्टीन के मुस्लिम्स की संख्या कम हो जाए और जूइश बढ़ जाए। आज की डेट में वहां पे 140 इजरायली सेटलमेंट हैं जिनमें कि 6 लाख जूइश रहते हैं। बेन एंड जेरी जो कि सोशल कॉजेस को लेकर जानी जाती है, जैसे कि ब्लैक लाइव्स मैटर, तो इन्हीं ह्यूमन राइट्स के दमन के चलते बेन एंड जेरी ने पैलेस्टीन की ऑक्यूपाइड टेरिटरी में प्रोडक्ट बेचने से मना कर दिया है और यहां तक बोला है कि इजराइल में जो कंपनी बेन एंड जेरी के आइसक्रीम बेच रही है, अगले साल से उसका कॉन्ट्रैक्ट नहीं रिन्यू किया जाएगा और वहां पे वह अपना खुद का अरेंजमेंट करके केवल इंटरनेशनली एक्सेप्टेड इजराइल के बॉर्डर के अंदर आइसक्रीम बेचेगी। कुछ भी कहो यार, ये कंपनी तो बड़ी कुब्बत वाली लग रही है, साला आइसक्रीम खाने के लिए मोहताज कर दे रही है। अब तो बेन एंड जेरी के स्टैटिक फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो यह यूएस बेस्ड कंपनी है जो कि आइसक्रीम, योगर्ट और सॉर्बेट बनाती है। इसकी स्थापना 1978 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है साउथ बर्लिंगटन, वेरमोंट, यूएसए। 2000 में इसको यूनाइटेड किंगडम की यूनिलीवर कंपनी ने खरीद लिया था। इसके सीईओ हैं मैथ्यू मैकार्थी। अब इजराइल के स्टैटिक फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इजराइल यहाँ पे मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर के ईस्ट में सिचुएटेड कंट्री है। यहाँ पे यह वेस्ट बैंक है और ये है गाजा पट्टी और यहाँ पे ऊपर है गोलन हाइट्स, और इन तीनों जगहों पर इजराइल और पैलेस्टीन का कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है।
उन्नीस सौ सड़सठ में यहाँ पे वेस्ट बैंक का पोर्शन और जेरूसलम के ईस्ट का पोर्शन इजराइल ने ऑक्यूपाई कर लिया था, जो कि इजरायली ऑक्यूपाइड पैलेस्टीनियन टेरिटरीज बोला जाता है। और यहाँ पे अब लोगों को बेन एंड जेरी की आइसक्रीम खाने को नहीं मिल रही है। क्लियर हो गई इजराइल की जियोग्राफी। तो इजराइल की कैपिटल है जेरूसलम, करेंसी है न्यू शकील। तो triple C, country capital currency, Israel Jerusalem new shekel. President है यहाँ के इसाक हर्जॉग और प्राइम मिनिस्टर है नेफ्टाली बेनेट। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है हेब्रू। तो ये तो थे इजराइल के स्टैटिक फैक्ट। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट न्यूज। चाइना के president Xi Jinping Tibet border region visit करने वाले चाइना के पहले लीडर बन गए हैं। वह तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन में उसकी कैपिटल ल्हासा और इंडिया के अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर के पास सिचुएटेड निंगची को विजिट किया और ल्हासा से निंगची को जोड़ने वाली तिब्बत की फर्स्ट बुलेट ट्रेन लाइन को इंस्पेक्ट किया। अब इसको इंडिया में अरुणाचल प्रदेश में बॉर्डर इश्यू के कॉन्फ्लिक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जा सकता है। अब चाइना के स्टैटिक फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चाइना आप मैप में देख सकते हैं एशिया के ईस्टर्न पार्ट में है। यहाँ पे इतना बड़ा एरिया है इसका। इसकी कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है युआन या रेनमिनबी। प्रेसिडेंट है जी जिनपिंग, प्राइम मिनिस्टर है ली केकियांग और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है स्टैंडर्ड चाइनीज। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट न्यूज, जो कि यूएस अफगानिस्तान और तालिबान से निकल के आती है। तालिबान और अफगानिस्तान की फोर्सेस के बीच लड़ाई जारी है और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस को हेल्प करने के लिए यूएसए ने तालिबान के ठिकानों पर एयर स्ट्राइक की है। यूएसए के सेंट्रल कमांड का कहना है कि जैसे जैसे यूएस का विड्रॉल नजदीक आता जा रहा है, वैसे वैसे रिसेंट में तालिबान ने ऑलमोस्ट पूरे अफगानिस्तान में कब्जा कर लिया है। यूएस के प्रेसिडेंट के हिसाब से एंड अगस्त तक यूएस का विड्रॉल कंप्लीट हो जाएगा, मगर अप्रॉक्सीमेटली साढ़े छह सौ ट्रूप अफगानिस्तान में बने रहेंगे, जो कि यूएस के डिप्लोमेट, उसकी एम्बेसी और काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट को सिक्योर करेंगे, जिससे कि डिप्लोमेट्स को मूवमेंट करने में दिक्कत ना हो। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूज पे, और यह भी तालिबान से है। तालिबान के स्पोक्स पर्सन सुहैल शाहीन, जो कि नेगोशिएटिंग टीम के मेंबर भी हैं, उसने कहा है कि पीस डील होने के लिए अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट को जाना होगा। उसका कहना है कि जब मिस्टर घनी की गवर्नमेंट चली जाएगी और काबुल में एक ऐसी सरकार इंस्टॉल होगी जो कि सभी लोगों को एक्सेप्टेबल हो, तब तालिबान अपने हथियार डाल देगा। तालिबान का कहना है कि वह पावर को मोनोपोलाइज नहीं करेगा, क्योंकि किसी भी सरकार की मोनोपोली अफगानिस्तान के लिए अच्छी नहीं है।
जैसे जैसे यूएस और नाटो की फोर्सेस अफगानिस्तान छोड़ रही हैं, वैसे वैसे अफगानिस्तान में आतंक का माहौल बढ़ता जा रहा है और तालिबान ऑलमोस्ट नई टेरिटरीज कब्जे में डेली ले रहा है और यहाँ तक कि बॉर्डर क्रॉसिंग्स को भी बंद कर दिया है। हजारों में अफगान नागरिक वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं क्योंकि उन्हें डर है कि अफगानिस्तान में कैओस की सिचुएशन बन जाएगी। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूज पे। यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यानी कि यहाँ के विदेश मंत्री ब्लिंकन दो दिन की भारत की विजिट पर नेक्स्ट वीक आएंगे और वह इंडिया के foreign minister S Jaishankar, national security adviser Ajit Doval और प्रधानमंत्री से मुलाकात करेंगे। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का कहना है कि यहाँ पर वह रीजनल और ग्लोबल इश्यूज, कोविड नाइन्टीन से recovery, Indo Pacific region, Afghanistan और यूनाइटेड नेशन में कॉपरेशन के बारे में बातचीत करेंगे। अफगानिस्तान के आर्मी के चीफ जनरल वली मोहम्मद अहमदजाई भी उसी टाइम न्यू दिल्ली आएंगे, तो हो सकता है कि ये दोनों भी मिलें। इन सब के अलावा यूएस मेड वैक्सीन फाइजर और मॉडर्ना के इंडिया में इंपोर्ट के इश्यू पर भी डिस्कशन होगा, जो कि अभी होल्ड पे है क्योंकि इंडिया ने लाइबिलिटी वेवर साइन करने से मना कर दिया है। यूएसए जिसने कि वैक्सीन डोनेट करने का कमिटमेंट किया था, वह शिपमेंट भी अभी तक इंडिया नहीं पहुंची है, जबकि यूएस ने हमारे पड़ोसी देशों भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश को वैक्सीन पहुंचा दी है। अब यूएस से जुड़े स्टैटिक फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यह पैसिफिक ओशन में यहाँ पे सिचुएटेड है और यह ऊपर वाला पार्ट अलास्का, यह भी यूएस का पार्ट है जो कि यूएस ने रसिया से खरीदा था। यहाँ की कैपिटल है वॉशिंगटन, करेंसी है यूएस डॉलर, प्रेसिडेंट है जो बिडेन और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश। चलिए अब देखते हैं next news. Defence research development organisation DRDO ने new generation Akash NG surface to air missile का सक्सेसफुल परीक्षण किया। पिछले तीन दिन में यह इसका दूसरा सक्सेसफुल टेस्ट है और इसमें high speed unmanned aerial target के अगेंस्ट टेस्ट किया गया, जिसको कि इसने सक्सेसफुली इंटरसेप्ट कर दिया। यह परीक्षण उड़ीसा के चांदीपुर कोस्ट से खराब मौसम के बीच किया गया, जिससे कि इसकी ऑल वेदर कैपेबिलिटी भी प्रूव हो गई। अब देखते हैं डीआरडीओ के बारे में। डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, यह इंडिया के department of defence research and development की प्रीमियर एजेंसी है और यह मिलिट्री रिसर्च पे काम करती है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी, जो कि department of defence R and D के सेक्रेटरी भी हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़।
वर्ल्ड का पहला 3D printed steel bridge Netherlands के एम्स्टर्डम में पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया। नीदरलैंड की मजेस्टी क्वीन मैक्सिमा ने इसका उद्घाटन किया। यह एक डच रोबोटिक कंपनी MX3D के द्वारा बनाया गया है। 3D printing technology field में यह एक माइलस्टोन है और इसकी खासियत यह है कि इस 12 मीटर लंबे स्टील स्ट्रक्चर में सेंसर लगे हुए हैं, जो कि यहाँ की air quality, temperature, strain, displacement और वाइब्रेशन के डेटा को कैप्चर करते हैं और इस ब्रिज की हेल्थ पर रियल टाइम बेसिस पे यह डेटा को ट्रांसमिट करते हैं, जिससे कि यह पता चलता है कि टाइम के साथ इसकी क्वालिटी में किस तरीके से चेंज आ रहा है। तो है ना ये नायाब चीज़। अब नीदरलैंड के फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो नीदरलैंड्स, जिसको कि हॉलैंड के नाम से भी जाना जाता है, यह यूरोप के नॉर्थ सी के नीचे छोटू सा कोस्टल कंट्री है। इसकी कैपिटल है एम्स्टर्डम, करेंसी है यूरो, प्राइम मिनिस्टर है मार्क रुत्ते और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है डच। अब देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि secrecy of vote a must in any election. आज कोर्ट ने 1989 के बिहार इलेक्शन के केस का जजमेंट देते हुए आठ आदमियों को वोटर स्लिप छीनने और बोगस वोटिंग डालने के जुर्म में सजा सुनाई और बोला कि कोई भी इलेक्शन हो, चाहे पार्लियामेंट का या फिर स्टेट लेजिस्लेचर का, वोटिंग की सीक्रेसी जरूरी है। सीक्रेसी को सुप्रीम कोर्ट ने fundamental right, freedom of expression का पार्ट बताया और कहा कि चॉइस की कॉन्फिडेंशियलिटी प्रजातंत्र को मजबूत बनाती है। तो अगर बूथ कैप्चरिंग या बोगस वोटिंग होती है तो यह दोनों डेमोक्रेसी के अगेंस्ट क्राइम है और इनको लोहे के हाथों से डील किया जाना चाहिए। अब लोहे के हाथ का मतलब ये नहीं है कि एक लोहार से हथौड़ा बनवा के ले आए और चपड़ दिए, मतलब ये है कि सख्ती से डील किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने फ्री एंड फेयर इलेक्शन को बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट बताया है। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट के बारे में। तो सुप्रीम कोर्ट इंडिया की हाईएस्ट जुडिशियल बॉडी है और कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से इंडिया की हाईएस्ट कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट में एक हेड होता है जिसको कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बोलते हैं और करंट सीजेआई है एन वी रमन्ना। इसके अलावा यहाँ पे 33 और जजेस होते हैं जिनको कि प्यूनी जजेस बोलते हैं। तो दोस्तों बस आज के current affairs में बस इतना ही। अगर आपका ज्ञानवर्धन हो रहा हो तो kindly like, share and subscribe and thanks for watching.